क्याल चाले दोस्तों कैसे आप सब तो बस यह मस समझेगा कि BJP का प्रचार करने में आ गया लेकिन कहानी यही है दोस्तों कि फिर एक बार मोदी सरकार आने वाली है यह बात मार्केट को भी बता है और यह बात हमने देख ली कि मोदी जी जो कहते हैं वो करते हैं ठीक है और आए बिना किसी को कुछ पता भी नहीं होता कि क्या करने वाले और वो कर देते हो और सब को सर्प्राइज कर देते हो मोदी जी कहते हैं मैंने किसी को भी सर्प्राइज नहीं किया भाई हर बार जो भी हम करना चाहते हैं करने वाले हैं वो हम BJP के मैनिफेस्टों में पहले ही देदे हैं बही आप कहते हैं नहीं है कर दिया बताे ने जाकि भारतिकरत का पर अगर अगर उन्होंने यहाँ पर कुछ बिजनस के मामले में कहाई तो कहाई तो करेंगे और अगर कहा है तो करेंगे तो जरा ढूंड लें कि भाईया हमारे मतलब की बाते वहाँ पर क्या क्या लिखी हुए है शेयर मार्केट में उसका क्या इंपैक्ट होने वाला है और आपने तो देखी लिया कि अमित्षा जी ने भी बोल दिया कि जी चुनाव के बाद दिया देखो क्या सुनामी आ सकती है जबरदस्त वाली उपर जलने वाली के मार्केट धड़ा-धड़ भागेंगी और मेरा अकलन तो शुरू से है कि अब निफ्टी का अगला टार्गेट निफ्टी 50 का 30,000 है अगला टार्गेट एक लाख है ठीक है बड़ा ही मतलब ये पुराने समय से बोलता चला रहा हो तो में ने सोचा क्यों ना उनके इस संकल्प पत्र के टेबल ऑफ कंटेंट्स में से देखूं कि भी क्या चीज जो है शेर मार्केट में हमारे लिए फाइदे का सौदा होने वाल ही है तो फटा फट से यहां पर कुछ देख लेते हैं जी करीब परिवार्जन मिडल क्लास नारी शक्ति यंग सेटिजन सीनियर सेटिजन किसान सम्मान फिशर्मेन फैमिली श्रमिक सम्मान सबके लिए एक टेबल कंटेंट बना हुए ठीक है इस पर डेटेल दिए में समॉल सबका साथ सबका विकास विश्बंदू भारत हमारे मतलब की चीज क्या वही है बिजनस की यह बदाओ सुरक्षिद भारत ठीक है जी प्रॉस्परस भारत ग्लोबल मैनुफैक्चरिंग हब माई डियर फ्रेंज ये तो मैं आपको बता दूं कि मैं हमेशा से बोलता था कि अभी इंफरस्ट्रक्चर अगला लिखा इंफरस्ट्रक्चर इसकी बात भी होगी और लगातार चल रही है इसके बारे में आप देख लो कि मेरे पुराने जितने वीडियो बने हैं उसमें L&T सारा स्टील सेक्टर सिमेंट सेक्टर बैंकिंग सेक्टर मतलब पूरा इंफरस्ट् हर चीज में जबरदस्त विकास हुआ लेकिन जो manufacturing सेक्टर था ना वो एक दम बूम नहीं किया वो धीरे धीरे करके बढ़ता रहा इसमें कोई शक्की बात नहीं कि स्टील हो सिमेंट हो फिर चाहे आपके infrastructure से जुड़ी जितनी भी चीज़े हो वहाँ पर सब में बढ़ोतरी लेकिन global manufacturing हब जब शब्द जोड़ दिया global तो इसका मतलब हो गया कि अब यहां से बना करके export करना है तो पहले यहां की requirement पूरी करेंगे इतनी production होनी चाहिए कि भाई यहां तो पूरा करो ही करो और उसके बाद विदेशों में भी बेच सको यही same theme जो है हम जाके देखेंग है कार नदर आ गई है तो इसका मतलब auto sector चड़ने वाला है और चड़ने वाला है auto sector के अंदर और तगड़ा काम होने वाला है ठीक है तो कारण यह कि EV का बहुत ही जबरदस्त काम इंडिया में चल रहा है कोई बड़ी बात नहीं है कि हम net exporter EV vehicles के बन जाए उस पर कौन काम कर है अब मैं एक एक चीज पकड़ू है यहां से ठीक है ना ग्लोबल मैनुफेक्टरिंग हब मेक इंडिया प्रोग्राम इसके अंदर क्या करने वाले देख लेते हैं major economic sector with good success in electronics, defense, mobile, automobiles and more तो भाया यहां से सबसे ज़्यादा जो मेरा ध्यान आकरशक कर रहा है वो है डिफे इन सेक्टर जो है उसके अंदर मैंने अपनी अडवाईजरी में बहुत सारे लोगों को बता दिया के भाई देखो ऐसा है अचा एक बात ध्यान रखे का यहां हम general discussion कर रहे हैं मैं किसी तरह की कोई राय नहीं देता जिए आप यह खरीदो वो खरीदो लेकिन यहां से मैं से सेक्टर का पता लगा रहा हूं कि किस सेक्टर पर जो है यहां पर गेम खेली जाने वाली है तो अडवाईजरी जो है वो गवर्मेंट अफ इंडिया की तरफ से आ रही है वो गवर्मेंट अफ इंडिया की तरफ से आ रही है कि भाई करो बाई करो बाई करो खरीदो खरीद तो डिफेंस सेक्टर की अगर मैं बात करता हूं तो भाई हमारे पास तो मुल्टिपल शेर आ जाते हैं डिफेंस सेक्टर में हमारा सबसे चहेता शेर बेल वो देख लो आज कितने परसेंट उपर है अभी मार्केट चल रही है साथ 8% के असपास उपर दाज हाला कि इसने अरे लेकिन अभी तो भाईया स्काइज दे लिमिट तो मैं पहले एक बेल आपके पास लेके आता हूं उससे जुड़ा हूँआ होगा कोचीन शिपयार्ड मजगाओं डॉक हो गया उसके अलावा भारत फोर्ज हो गया है चल तो मैंने बता दिया न तो उसी तरीके से अब ह हेल लिखता हूँ पहले हेल से हिंदोस्तान एरोनाटिक्स लिमिटेड ठीक है और इसके टकर में क्या है बहुत ही इंपोर्टन बहुत ही बढ़िया शांदार चीज यह दोनों शेर मेरे फेवरेट हैं और इसके अलावा मैंने कहा लिखा भारत फोर्ज आपको बताया तो भ नज़र आ रहा है और इसकी ठीक ठाक जो है पीई है और रिटर्न ऑन इक्विटी भी यहां से ठीक ठाक दिखाई दे रही है ठीक है है एपी फोर्जिंग इसको भी देखना पड़ेगा ठीक है लेकिन अभी जो कहानी है अगर पीई के हिसाब से देखें पीजी के हिसाब से तो कौन कौन सी चीज़ें में नजर आती हैं इसको हम अच्छी तरह से अनलाइज करेंगे लेकिन कास्टिंग फोर्जिंग में जो जो ये काम कर रहे हैं उसको में देखना पड़ेगा ठीक है तो बेल हो गया भारत फोर्ज हो गया बीडियल हो गया देख लिया हमने नाम ले कि मैंने मजगाओं पर एक जो वीडियो बनाया था वह गजब का चला ठीक है अभी कुछ ही दिनों में उसने अपने पूरे टार्गेट जबर्दस तरीके से पूरे कर लिए तो अब आप यह देखो कि कि अगर मैं यहां पर बोलता हूं आपको मजगाओं और मेरा वीडियो जिसने यूट्यूब पर देखा और उसने उसमें पैसा कमाया अपनी मरजी से भाई क्योंकि इन्वेस्टमेंट करने की तो हम किसी को सला कहते हैं जी अपने इन्वेस्टमेंट अडवाईजर की सला के बिना बिलकुल मत कीजिएगा और मेरे कहने से तो केवल सीखिएगा तो मजगों डॉक जरा देखिए एक महीने पहले हमने इसके बारे में बातचीत की थी ठीक है कि नहीं एक महीने पहले हमने इसके बारे में बातचीत की थी और मैं इसका आपको नमबर दिखा देता हूं ये एक महीने पहले कहां था और ये अब कहां पहुंच गया है आज की डेट में 2,888 नजर आ रहे हैं एक महीने पहले लगबग मैंने इसके वीडियो इसका डेटेल बगरा बना के दी थी आपको और जरा आप इसका नंबर देखिए के ये कहां पहुंच गया है ठीक है अभी देखते हैं जी तो इंट्रिंसिक वैल्यू आट सो चार थी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है रिटान और इकुड ही बड़ा जबरदस था इसलिए हमने इसके बारें बात की थी हाथ बगले का हला था देख लिया तुमारे हाथ सारे के स सारी जिन्दगी खराब कर दी सतर साल से ऐसी की तैसी कर दी तुमने इधर देखो जी आप सारी बाते चोड़ोगी है हमने इसके टार्गेट क्या रखे थे मैं वह सुना तो आपको आपको इसकी और अगर इसको देखें तो अभी यहां पर इस नहीं दो हजार तीन सो नहीं कि 2,200 रुपई के जडरा चेक करिए 1,2,290 रुपई का रेड था है कि दो हजार नहीं 2,200 का रेड था चैनल मैं बातचीत कि 2,200 रेड था और मैं डेट आपको दिखा रहता हूं कि किस दिन हमने इसको रिलीज किया था को एक महीने पहले पाँच एप्रिल के दिन हमने इसे रिलीज किया था और 2200 का रेट था यानि एक महीना कुछ दिन हो गए 2200 के रेट से माई डियर फ्रेंड्स इसने एक महीने में 34% का रिटरन दे दिया अभी तक और अभी भी खतम नहीं हुआ है क्योंकि इसका अगला टारगेट जो हमने दिया हुआ है वो तो पैंतालेस परसेंट का टारगेट पूरा होने वाला है दो महीने के अंदर अंदर वो target अगर पूरा हो जाएगा तो ज़रा देखो कि क्या गजब की situation हम वहां से उठा करके ले करके आए और इसलिए कहता हूँ मेरे भाई जो हम सारी की सारी चीजें ये सिखाते हैं ये सब हमने अपने इस super stock market course में दे दिया है जी हाँ आपको कहोगे सर जी advertisement कर रहे हो हाँ भाई कर रहा हूँ बताओंगा नहीं तो समझोगे कैसे are you getting my point or not नहीं बताओंगा तो पता कैसे चलेगा advertisement तो हर कोई करता है तो बड़ी से बड़ी company advertisement करके तो अपना समान बेचती है और आप उसका समान खरीद के फाइदा उठाते हो तो यही चीज है इसमें इनवेस्ट करके फाइदा उठा है यह इनवेस्टमेंट के लिए आपका इस super stock market course है डीटेल जो है आपको इसी वीडियो के description box से मिल जाएंगी अगर कोई और बाते जानना चाहते हो तो इस number पर मुझे call करें पूरे एक साल आपके साथ जो है training आपके कराएंगे और शांदार तरीके से जैसे मैं यह सब analysis कर पा रहा हूं आप भी कर पाएंगे इस वीडियो को पूरा देखना मत भूलना एक महीने के अंदर मतलब दो महीने में 45% का target दे दिया इसने क्या सिखाया था मैंने सोचो इससे और बहुत सारी बाते हैं यह तो बिलकुल समंदर में बूंद के बराबर सिखाया था इस वीडियो में तो यह सारे defense sector के जितने shares थ जाला है फिर यह गती शक्ती बड़ी तेज चीज है ठीक है गती शक्ती के इसके उपर भी बातचीत करेंगे अभी हम और product nation major engineering and design services hub create करना है और world में अपने आपको बिलकुल इसी नाम से पहचाना जाना है हमने food processing की बात हो रही है ठीक है उसको देख लेंगे अभी हमारे का का नहीं है यह one district one product inclusive development करने वाले हैं देश के brand को बढ़ाने वाले हैं कोई बात नहीं बढ़ाओ जी बढ़ाओ promoting defense manufacturing my dear friends मेरे दोस्तों मेरी बात सुन लो defense में चाहे वो army से जुड़े product हो चाहे वो air force से जुड़े product हो चाहे वो आपकी navy से जुड़े हुए ships वगरा हो चाहे वो बड़ी बड़ी पंडुबियां हो ठीक है के नहीं और चाहे वो space से जुड़े rocket से जुड़ी चीज़े हो यह सब में बहुत तगड़ा काम होने वाला है फिर railways में बहुत तगड़ा काम होने वाला है एक बात आप समझ लो यह sector बड़ी तेजी से आगे बढ़ने वाले है तो मैंने अच्छा देखो ship building को अलग से बना दिया ship building का तो अलग से ही उन्होंने बना दिया देख लो तो इसका मतलब यह coaching shipyard और मजगाओं कूद जाएंगे भाई उपर ठीक है कि नहीं इलेक्ट्रोनिक्स manufacturing में हब बनाना है semi conductor और चिप manufacturing में company अभी सामने आ जाएं क्योंकि जो लिस्टेड है अभी तो वह सामने नजर आनी और इवी manufacturing और automobile तो इवी में तो सीधा सीधा नाम आपको तो किनका नाम जुड़ा हुआ जाएगा data motors का जुड़ा हुआ जाएगा ठीक है बाकी companies भी हमारी EV के उपर काम कर रही है ठीक है और यह मत सोचना कि two wheelers जो है EV वह नहीं आएंगे वह भी तगले चलेंगे भाई ठीक है textile manufacturing थोड़े समय से पीछे ही रहा है तो मैं अभी इस पर इतना bullish नहीं हूँ देखेंगे इस पर क्या काम होता है इसके charts को मैंने अभी बहुत समय से जो है भी analyzing नहीं किया क्योंकि बाकी sector इतने शांदार चल रहे थे तो इसलिए इस पर अभी क्या काम नहीं किया लेकिन जो rare earths and strategic mineral industry है उस पर बड़ा तगड़ा काम होने वाला ह ठीक है कि नहीं तो यह जो है कहानी इस पर भी बात करेंगे यह देख लो मैं आपको नाम गिनवार हूं सारे कि सारे कि कहां कहां कौन कौन से sectors में काम होने वाला defense के मैंने आपको अभी शेयर जी बतारी है rail यह काम बहुत होने वाले कबच train protection system expansion यानि इसका मतलब यह हो गया बहुत सारी companies ठीक है जी मैं सबसे पहले IRFC जो की finance करती है सारे railway के काम को उसको पकड़ लेते हैं ठीक है IRFC और power finance corporation यह दो बिल्कुल top की companies है ठीक है जी उसके अलावा rail tell करके है rail tell corporation my dear friends यह जो company है nationwide broadband पहुंचा रही है टेलिकॉम services पहुंचा रही है और यह समझ लो यह मिनी रतना company है government की ठीक है और investment में 72% प्रमोटर में आप देख रहे हो लिक के रख लो इसे ठीक है जी वह भी मैंने वीडियो बना के दिया हुआ है लेकिन खरीदना अपने investment advisor की सला के साथ मेरे साथ तो केवल सीखो अच्छा उसके अलावा RVNL अगर आपको यादो भाईया और वह टीटागड यह गजब की companies है ठीक है जी तो रेल विकास निग इसमें जो काम होने वाला यह बहुत तगड़े लेवल पर काम होगा यह सुन लो बहुत तगड़े लेवल पर तो यह सारी की सारी companies हो गई डी रेल से जुड़ी होगी कवच सिस्टम बनाने वाली कवच कौन बना रही है कंपनी कवच इज डेविलप्ट बाई कवच इस कंपनी कौन है कौन बना रही है देखना बढ़ए गा कि ट्रें कोलिजन ना हो ठीक है ना देखेंगे इसके ओपर काम कौन कर रहे हैं कुछ companies इस पर काम कर रही हैं तो इस पर भी मैं आपको नाम इसके details निकालूँगा तो बताओंगा इन्हीं में से कोई companies कुछ काम कर रही है ठीक है ना और इसके अलावा रेल से हमें सारी कहानी समय में आगे कि रेल पर बहुत काम होने वाला है बिल्कुल जबरदस तरीके से काम होने वाला है इवी सेक्टर में काम होने वाला है उसमें अशोक ले लाएंडब यह देखो जितनी ट्रेंज बन रहे हैं ट्रेंज को देखो भाई तुम अभी इवी पर दुबारा आता हूं भी मैं देखो निव एज फ्र तकड़े तरीके से आगे काम हो नहीं होना है फिर यह प्रमोटिंग इवीज अब यह ग्राम सड़क योजना ठीक है गाउं तक सड़के जाएंगी तो सोचो कितना बड़ा काम होना एक्सप्रेस वेज और रिंग रोड बेहतरीन तरीके से आगे बनेंगे तो जितनी भी बनाने वाली कंपनी से उनका काम बढ़ेगा और एक बात आफ सबको बदा दूं कि भाईया फुल बजट अभी नहीं आया था चुनाबों से पहले कभी भी कोई का जो भी हमारी पार्टी होती है जो सत्ताधारी सत्ताधारी पार्टी है वो कभी भी अपना पूरा बजट पेश नहीं करती उसे मालूम है कि जब तक जब तक ये चुनाब हो जाएं तब तक के लिए तो एक मिनी बजट सामने पेश कर दो और जैसे ही चुनाब खत्मोंगे रिजल्ट आ जाएगा बीजेपी फिर जो इस बार जुलाई के अंदर अपना वो जो फुल बजट पेश करने वाली है ना भाई साब हिल जाएगी दुनिया इंडिया की बात नहीं कर रहा भारत की बात नहीं कर रहा भी या मैं अच्छा इंडी वाले तो हिली गए हैं उनकी हिले की बात बात करो इंडिया लाइंस को तो हिला नहीं दिया वाव तो भुकम पला दिया है ठीक है तो यह समझ लो तो 340 से 350 सीटे तो खाली बीजेपी मेरे इसाब से जीत रहे हैं 370 थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है लेकिन जैसे तैसे करके 400 को एंडिया टच करने का प्रयास करेगी और ज 400 के आसपास उनको सपोर्ट मिली जाता था लेकिन वो इंडिविजुली इस बार जो है तगड़े तरीके से बोल दिया के वाई इतना आनी चाहिए ठीक है हम भी कहते हैं अपने बच्चे को कि वाई कितने परसंट आयो के तो पापा 95 परसंट ले आरे मेहनत कर मेरे भाई औ अगली बार कोशिश कर 100 लेकिया तो 99 आगे तो हम कहते हैं 100 लेकिया और मेहनत कर तो यह वह कहानी जो है मतलब मोदी जी ने अपनी सारी के सारी टीम को बता दिया वाई मेहनत करो और चलो आगे तो प्रमोटिंग ईवीज एवी चार्जिंग स्टेशन तो भाईया टाटा मो पांच साल का लेके चलो 2030 में आज मैं आपको अपनी भविश्य वाणी करके दे रहा हूं कि सारे रूल तूट जाएंगे कौन से रूल यह कि स्टॉक मार्केट जब उपर जाती है तो गोल्ड और प्रॉपटी नीचे आती है स्टॉक मार्केट जब नीचे होती है तो गोल् पे होगी और प्रॉपटी के रेट भी टॉप पे होंगे और गोल्ड चांदी यह सब भी टॉप पे होंगे समझ लो इस बात को तो इवी में आपको बता दिया यह शोकले लैंड बहुत तगड़ा काम कर रहे है बसों का और एक स्कीम और मैंने सुनी थी कि प्रदान मंत्री ही बस सेवा आने वाली है जादा बहुत तेजी से उसपर जो है काम हो रहा है अच्छा एविएशन सेक्टर में मैं अभी काम नहीं करूंग अभी बात नहीं करूंगा से हाला कि ऊस पर हो सकती है खिशिप्रिक चिद्ध बहुत काम होने वाला बहुत काम होने वाई वया तो तीनो जी ओ भार्थी एयर्टल वड़ाफोन धमाकेदार परफॉर्मेंस करें गे देख लेना आप धमाकेदार अगे मैं तो फिर उसेा तो बहुत बहुत बाली है यह बहुत काम करने वाली है यह बहुत काम करने वाली है अब एक और आएगी आपकी अब को लेक्ट्रा ग्रीन टेक वह भी थोड़ा हाई चला गया लेकिन उस मामले में अशोक लेलेंड अभी भी जो है विंड वाली एनर्जी सोलर एनर्जी यह इन पर बहुत काम होने वाला है अच्छा जी फिर अफॉर्डिबल हाउजिंग को अभी मैं छोड़ देता हूं पाइब्ड नैचरल गैस कनेक्शन भाईया पेट्रोनेट एलन जी आईजी एल गुजराद गैस देखना और अडानी टोटल गैस यह चार कमनीज के नाम बता दिया मैंने आपको यह तगड़ सबच जाओ और मैं आपको बदा दूँ टाटा तो काम करी रहा है टाटा अपनी पेसेंजर वेहिकल को अलग कर रहा है कमर्शल को अलग कर रहा है उसके पीछे भी रीजनिंग है बांटने का भी उसके बीचे कारण है बिलकुल फोकस करके और लगबग मोर्दन 40,000 क्रोड क नहीं टोटल शाहिए 43,000 क्रोड का फंड आने वाला है टाटा में सुन लो ध्यान से उसमें से 35,000 क्रोड जो है एक तरफ जाएगा जेलार वगरा के लिए वहां से खूब पैसा चाहिए और 8,000 क्रोड जो हमारी डुमेस्टिक रिक्वार्मेंट है उसमें लगएगा तो टा शोक लेलेंड आता है शोक लेलेंड के लिए मैंने पूरी डेटेल बना के आपको दे रखी है भाई साब वह तेजी दिखाएगा इस शेहर के आप याद रखोगे ठीक है ना हाथ नहीं आएंगे वो शिया विरासत भी विकास भी यह लो विरासत भी विकास भी का मतलब क्य दुनिया भर में चमक जाएगा हमारा देश अचा ये सारी बाते अब जो है गवर्नेंस की तरफ चले गए हम हमारा जो बिजनस वाला पॉर्शन था अलगी बहुत सारी बाते डिसकस करने को है लेकिन इस प्लाटफॉर्म पर में वो सारी बाते नहीं कर सकता और यहां पर हम इन चीजों को देखते चले आ रहे हैं तो वो पढ़ाना नहीं है मुझे आज ठीक है फोकस का है कि धंदा कहां से मिल रहा है बिजनस कहां से मिल रहे हैं यहां पर फोकस वाएं तो ईवी बसे के लिए भी मैंने आपको बता दिया ठीक है जी और बहुत सारी इसमें आइटम हैं लेकिन जो टॉप क्लास जहां पर रिटर्ण विलने वाले हैं मैं तो उनको पहले फोकस कर रहा हूं तो यह गैस का आपको बता ती है मैंने गैस आगी तो ओंगी बीच में आ गया और हाला कि यहां पर वो बोलते चले जा रहे हैं मैंने कोल इंडिया के बड़े जबरद तो यह जो विंड सोलर ग्रीन हाइडरोजन यहां पर थोड़ा सा ध्यान देने की आवशकता है कि यहां पर बढ़िया कंपनी को चूज करना पड़ेगा आने वाले समय में हर एक एक करके सबके वीडियो बनाके अपलोड करूँगा बैटरी की अगर मैं बात करूँ बैटर लेवल पर बहुत काम कर रही है एमरा राजा बैटरी बहुत बढ़िया काम कर रही है ठीक है धीरे धीरे करके यह सब लोग इसमें आने वाले हैं ठीक है और आप देखोगे कि जो बड़े-बड़े हमारे यह पीस यूज है न यह भी धीरे-धीरे करके यहां पर भी शिफ् भूलना मत ठीक है न तो अचानक से आपको पता चलेगा अच्छा इन्होंने यह भी शुरू कर दिया वह यह वह पहले जाकर देखो अभी से शुरू कर दिया काम उन्होंने न्यूक्लियर एनर्जी पर अभी बात नहीं करेंगे एथनॉल मिक्स की डियोल बैनिफेट की बा चाहिता है तो वहाँ पर भी थोड़ा सा चेक करने की आप शकता है ठीक है ना सोलर एनर्जी पर बड़ा तगला काम हो रहा है भाई इवी चार्जिंग त्रू सोलर एनर्जी आप यह समझ लो यह एलेक्ट्रिक स्टोव्स फैन एसी टीवी यह सारे के सारे सब सोलर एनर्ज आप लेज यूज करनी है यूज करो एक्स्ट्रा को गवर्मेंट को बेच दो यह सिस्टम चला दी है भाई साब यारी घर बैठे बैठे अगर आपकी बहुत बड़ी प्रॉपर्टी है कहीं तो आपने सोलर पैनल बना दिये चला दिये अपनी एनर्जी खुदी यूज कर पहुंच जाएगा 6G जैसे ही आ गया डिज्टल रिवल्यूशन भाई साब यह कहानी 5G और 6G की कहानी है एर टेल को जानी भारती एर टेल जी ओ और वोड़ा फोन आइडिया वोड़ा फोन आइडिया को भूलना मत मैं आपको याद दिला रहो हो जिस रेट पर मिल रहा है आने वाले सबहें में आप सोचोगे अरे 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 जैसे आज बोलते हो ना कि काश 2020 में 80 रुपे के आसपास रेट था टाटा मोटर्स का ले लिया होता तो आज वो हजार रुपे का होता यह होता तो वो होता यह भी आज 3-4 साल बाद आप वोड़ा फोन के लिए बोलने के हो सकते हो बागी समय बताएगा तो यह देखो जी आगे नैशनल रिवर इन लैंड एरवेज बनाने वाले बहुत तेजी से काम होने वाले हैं बहुत तेजी से प्रोजेक्ट आने वाले हैं और एक ऐसी चीज आपको बताऊंगा कि आप सब हिल जाओगे ठीक है कि पीछे य अब मैंने बहुत सारी कंपनीज के यहां पर डिसकॉशन कर लिए और जो इससे जुड़ी हुए उनके नाम बता दिये यह सारे के सारे सेक्टर जो है ना यह खींच के उपर ले जाएंगे अच्छा और भी इसमें आइटम्स हैं मैं उन एक एक चीज को अगर पकड़ने बै आगे सिस्टम है ना वो पता लगता हैं इसी लिए ये गवर्मन्ट सब लोगों के लिए कहीं ना कहीं वह करती-चली जा रही है करती-चली-जारी मैंनिफेक्चरिंग हब जो था ना जो सेक्टर था वो थोड़ा सा पीछे परशान रहा हाला कि काम तो कर रहे थे लेकिन मै आपको अलग ही देखने को मिलेगी क्योंकि उसकी नीव बनाई जा रही थी अब बिल्डिंग इन पांच सालों में आसी खड़ी होगी कि लोग देखते रहा जाएंगे और मोधी की गळाएंटी यही है ठीक है वो नियाय पत्र भी पढ़ लिया था मने अगर आपने ना पढ़ा तो पढ़ लेना उनका तो बस यह है कि जाती घंड़ना करा लो ठीक है के नहीं और सब का री डिश्रिपिशन कर दो रीटिस्रिपिशन का मतलब क्या हो गया redistribution का मतलब हो गया कि अमीरों का पैसा जिस सब को पता करो वो ले करके सब में बराबर बढ़ दो ये कुछ ऐसा ही हो गया कि एक बार मुझसे किसी student ने पूछा था law की class चल रही थी और समाजवाद पर बात आ गई तो मैंने उसे कहानी सुनाई वो भी एक teacher की कहानी थी तो मैंने गा जी एक class में मानलो आपका टेस्ट ले ले दाऊं जी मैं और उस टेस्ट में जो है सभी के जितने भी टेस्ट के अंदर नंबर आएंगे उसका मैं आपको एक specific तरीका बदाऊंगा क्या करेंगे तो भाई किस किसी के 95 परसंट आये किसी के 98 परसंट आये 80 70 60 किसी के 30 परसंट भी आये 40 परसंट भी आये और किसी के 50 परसंट भी आये और जितने भी बच्चे थे उन सब के numbers को लिया total marks को लिया divide कर दिया हमने उसे number of students है और सम्में average बाट दी अब average सबकी 60 60 आ गई सारे पास अब मेहनत करके 95 लिए और मजे कौन लेगा वह 30 वाला अब अगली बार जब टेस्ट होगा तो क्या होगा अगली बार जब टेस्ट होगा तब भी सब को बदा दे जी इसी तरह से average होगी अब जो मेहनत करने वाला था जो करता भाई जब मिलने ही average है तो मैं तनी मेहनत क्यों उसके और दस आ गए यानि अगली बार के टेस्ट में जो average थी वो घटके 40 रह गई एक और टेस्ट लिया तो घटके average ऐसी आ गई जो की 33% से भी कम थी सारे के सारे फील होगा है यही समाज बात है यही communism है यही redistribution of wealth है कि एक समय ऐसा आएगा जिसने मेहनत करके कमाई की है त जब सारा पैसा मेरा चीन के सब में बाटी देना है और वो जो गरीब तबके का बैठा हुआ जो मेहनत आज कर रहा है कुछ मेहनत करके कमाना चाहता है वो भी कहेगा मुझे घर बैटे मिल रहा है तो भई मैं क्यों जाके मेहनत करूं ठीक है कि नहीं तो यह तो redistribution भी उन्ह समज़दार हो आप तो ये समझ लो कि ये काम जो है ये विपक्ष कर रहा है तो जैसे कहते हैं ये आपको पता ही होगा डेश डेश फिल कर लूँ ये डेश डेश जो है अपने आप फिल करना ये फिल कर लो जो भी कहना चाहते हो तो ये कहानी है वहिया एक ऐसी कंट्री की अब इंडिया डिफेंस में नेट एक्स्पोर्टर बन जाएगा यानि माल खरीदेंगे नहीं 40% इंपोर्ट होथा था आमजन एमिनिशन एमिनिशन 40% अब उसकी दर रह गई है 10% यानि 90% यहां से बना रहे हैं फिर तेजस ले लो मिजाइल ले लो भाईया सब यहां पर बन रहा है और देखो न छोटे-छोटे जो देश हैं उनको भी तो अपनी सुरक्षा करनी है और वो यूएस से और रशा जर्मनी जेपैन ये इनको ट्रीटी नहीं करते हैं क्योंकि उ हम मोदी जी ने अपने साथ बिठा लिया सारे हरान हो गए तो वह तो भाईया गद गद हुआ इतनी सारी कंट्री के हमें भी पूछने वाला आया इतने सालों में हमें भी किसे ने साथ में बिठाया तो अब पूरी जिंदगी जो है उसके लिए इसान बंद रहेंगे और उ इंडिया अलग-अलग कंट्री में और मान लिया जाए कि हमने ये काम 80-90-100 कंट्री में भी बढ़ा लिया तो भाईया इंडिया को बहुत-बहुत-बहुत आगे बढ़ने से कोई रोकी नहीं सकता किसी के बस की नहीं है सारे के सारे टेबल पर आगे बढ़ेंगे बाई आज आपको बाते जो बता रहा हूं न ये सारे इस संकल्प पतर को देखने के बाद ही बता रहा हूं ये और उसका इंपक्ट बिजनस पर क्या पढ़ने वाल है पावर के अंदर जितना अब जैसे अडानी पावर पर मैं यतना क्यों बुलिश हूं समझे मेरी बात के नहीं उसके पीछे इतना बुलिश होने का कारण ही है और दूसरे टाटा पावर पर बुलिश क्यों हूं है और दूसरी पावर कंपनी पर गैस कंपनी पर बुलिश क्यों हूं है क्यों कि मुझे मालूम है कि इन सब की रिक्वार्मेंट होनी है जब पूरे देश में इस तरह से का होगा तो बिजली तो चाहिए चाहिए भाई और जितने लोग है यह भी कम पड़ जाएंगे मैं जो बात बोल रहा हूं उसको दिमाग में बिठा लो यह जो लोग जितनी सप्लाई कर पा रहें इनके प्राफिट क्यों बढ़ रहे हैं इसलिए बढ़ रहे हैं कि वह रिक्वा प्रोड्यूस करवाने की बात हो रही है घर में अपनी भी यूज करो और जो बाकी कंपनी बना रही हैं वो हम कमर्शल में यूज करें आप भी जो सर्पलस हो वो गवर्मेंट को बेच दो गवर्मेंट भी बड़े कमाल के काम कर दी है ठीक है ना ओइल लिया कहां से ओईल क कंट्री थी वो यूज लिया अब इस समय कौन खरीद रहा था उनसे रशा को चाहिए कुछ ना कुछ तो हमने रश्या से का ठीक है वह हम खरीद आपका और उसको पेमेंट कर दी रूपीज में इंडियन रूपीज में अब वो इंडियन रूपीज भी हमारे पास है और यह माउंट का लोन जो है वो एक तरह से रश्या के पेमिट हमने कर रही है उस करण से हमारी लावरिटी बड़ी लोन बढ़ गए अब ये फालतू बकवास करने लग गया विपक्ष के जी आपने जो है इतनी लावरिटी बढ़ा दी इतना पहले कभी नहीं था अरे भाई तुम बैठ रहे हो तुम्हारे में अकल होती तो सतर साल में देश कहां से कहां पहुँच जाता तुम जाके अपने बिल में जाके छुप जाओ हम देख लेंगे अब क्या होने वाला है वो सुन लो रश्या का जो पैसा है वो रुपीज के रूप में हमसे से बात हो गई थी अब हो कहते हैं रुपीज तो पूरे वर्ड में जहां-जहां चल रहे थे हमने चला दिये और किसे ने इंडियन रुपी लिया नहीं तो हम भी जानते हैं कि हम कहते हैं जी जालो ठीक है एक काम करते हैं हमने आपका इतना पैसा जो देना है वो आपके रुपीज यहां पढ़े हैं यह आपका अकाउंट है हमारे देश में यह आपके सारे पैसे पढ़े हैं हम आपको डॉलर तो नहीं दे रहे जी यूएस डॉलर तो नहीं देंगे यूँआन दे तो चाइना का हम क्या दे वो भी नहीं दे रहे हैं आप एक काम करो आपको क्या लगता है कि हमारा देश आगे आने वाले टाइम में तरक्की करेगा और आपके लडाईयों के कारणा आपका नुक्सान कुछ ना कुछ होई रहा है अगर वो पैसा आप इंडिया में पैसा डाला हुए अपना एक्जैंपल दे रहा हुआ है इस बी आई में आपका अकाउंट है इतने करोडो रुपया पड़ा हुआ है इस पैसे को यूज़ कर लो उन्होंने का भाई कैसे करे हमारी स्टॉक मार्केट में डाल दो यह देखो हमारे डिफेंस कंपनी आपक में पैसा इन्वेस्ट कर दो यानि मार्केट से खरीद लो आपकी इन्वेस्टमेंट यहां गई वो कहा है अच्छा जी बढ़िया बात है अब आप देखो इसे कहते हैं शांदार दिमाग ओईल लिया ओईल के बदले में पैसा न देकर के उनका जो पैसा यहां पर था उस पैसे से उनको इंडिया के अंदर ही इन्वेस्ट करवा दिया अब उनकी इन्वेस्टमेंट हो गई तो यह गेम जो बनी है इस गेम को अगर कोई समझ बाए तो इसका इंपैक्ट स्टॉक म करने वाला व्यक्ति है वो ही सारे के सारे जितने डॉट से वो जोड सकता है एकॉनमी को देखने के बाद माइक्रो हो चाहे मैक्रो हो ये जो मैं वीडियो आज आपके सामने बना के जा रहा हूँ ना माई डियर फ्रेंड्स ये अगले पांच सालों तक आपको पूरी की पूर दिखाता रहेगा बार बार देखने वाला वीडियो है जितने लोगों को ये दिखा सकते हो और जितने ज्यादा से ज्यादा लोग जो है इसको समझ पाएंगे माई डियर फ्रेंड्स पांच साल बाद और 2030 के अंदर आनंद पाएंगे मिलेंगे अगले सेशन में तब तक के लिए दीजिए इजासत बाबाई ठेकर एंड ब्लेस यू और एक बार फिर से जैसी अराम